भारतिये लोग पूरी दुनिया में धमाल मच्छा रहे हैं और इस बार बारी है अमेरिका के राश्ट्रपती चनाव की अमेरिका में राश्ट्रपती पत की उमीदवारी की दौड में दूसरे नंबर पर कोई अमेरिका नहीं बल्कि एक भारतिय है जिनका नाम है विवेक रामस्वामी भारत में कहां से है ये बताने से पहले आपको बता दे कि उनका राश्ट्रपती पत की उमीदवारी के लिए दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति ऐलन मस्क ने भी अपना समधन दे दिया मस्क नेरामस्वामी के बारे में कहा कि वो होनहार और आशाजनक उम्मीदवार है मस्क के अलावा भी विवेक रामस्वामी की लोक प्रियता अमेरिका में सब आश्चर्य चकित कर रही इसके चलते अब भारतियों के लिहाथ के अमेरिका की राजनीती काफी रोच पो चपी युवाओ में काफी चर्चित सैतिसवर्शिय रामस्वामी रेपब्लिकन पार्टी में राष्ट्रयपती पस्पति के उम्मीदवारों में सिर्फ अमेरिका के फूर्व राष्ट्रपती दोनाल ट्रम्प से पीछे हैं लेकिन उन्होंने ट्रम्प के मुख्य प्रतिस्क परती समझे जा रहे फ्लोरीडा के गवर्णर रॉन्डिसेटिंस को पीछे छोड़ते हुए वो दूसरे नंबर पर पहुंच गए हैं इतना ही नहीं कि सिर्फ विवेक रामस्वामी ही अमेरिका के राष्ट्रपती की दोड में एक मात्र भाट दिये हैं और अमेरिका के इतियास में ऐसा पहली बार हो रहा है कि एक नहीं बलकी दो दो भारतवन्शी अमेरिका में राष्ट्रपती पत की उमीदवार की दोड में ह और दोनों ही Republican Party से आपको बता दे कि विवेक रामस्वामी के अलावा भारतवंशी निक्की हैली भी दौड में बनी हुई थैं लेकिन रामस्वामी अपनी लोक्रियता से लगातार सुर्खिया बटोर रहे थैं विवेक रामस्वामी ने रूस यूकरेन युद्ध पर भी अपनी राय रखते हुए कहा कि युद्ध में हमारा जोर पुतीन के हराने पर नहीं बलकि अमेरिका के जीतने पर होना चाहिए नाटो की सदस्ता से यूक्रेन को इंकार कर दिया जाए और फुतीन को यूक्रेन के कुछ भागों पर जैसे दोन बास आधी पर कब्जा दे दिया जाए उन्होंने कहा कि अमेरिका के लिए ज़ादा जरूरी ये है कि चीन और रूस में सैन्ने सयोग खत्मू सैतिस्वर्षिये विवेक रामस्वामी अमेरिका में सबसे कम उम्र के उम्मीदबार है बता दे कि विवेक के माता-पता मूल रूप से कैरला के रहने वाले हैं और अमेरिका जाकर बसके विवेक का जन्म अमेरिका के ओहायो का है और उन्होंने हावर्ड और येल जैसी प्रतिष्टित युनिवर्सिती से पढ़ाई की वो किताब लिखने के भी बहुत शौकीन है उनकी एक मशूर किताब है Walk Inc. Inside Corporate America's Social Justice Scam ये किताब बेस्ट सेलर रही है आगे की कबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे दानगरी न्यूस शुक्रिया